हलो फ्रेंड्स एक बर फिर से आप सभी का इस यूटीब चैनल में मैं स्वागत करता हूँ दिल से तो आज मैं एक छोटी सी अबजर्वेशन आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ जो कि सिल्वर नाइट्रेट जिसको हम AGNO3 कहते हैं उस के सोलूशन में एको सटोलूशन में और avsil्वर की थी सिल्वर नाइट्रेट का यहां हम हम एको सलिशन बनाने जा रहे हैं तो एको सलूशन का मतलब है सिल्वर नाइट्रेट सॉल्ड को वाटर के अंदर डिजол करना और उसको एक होमोजीनिस सलूशन उसका तयार करना और इसके अंदर सिल्वर नाइट्रेट का जो content है वो काफी ज़्यादा amount में डल गया है तो मैं अभी दूसरे बीकर में सिल्वर नाइट्रेट को dilute करके बनाने वाला हूँ तो अभी सिल्वर नाइट्रेट के echo solution को dilute कर दिया है और कुछ amount मैंने dilute करने के बाद इस बीकर में सिल्वर नाइट्रेट का ले लिया है अभी मैंने इस metal की copper की जो की metal है इसकी coiling करने के बाद मैं इसको dip कर दूँगा इस बीकर के अंदर तो actual में ये displacement direction है जिसमें copper metal silver को displace करने के बाद क्या बनाती है copper nitrate बनाती है तो अभी friends मैंने copper metal को silver nitrate के solution में add कर दिया है और हम अब wait करेंगे कुछ देर कुछ देर wait करने के बाद हमें ये observation देखने को मिल रही है ये देखिएगा जिसके अंदर जो coiling है coiling metal है इसके आसपास का जो zone है उसमें छोटे छोटे bubbles बहुत सारे bubbles हमें देखने को मिल रहे है यही इस reaction के दुरांग मैंने observe किया था जिसको मैंने समझा कि आपके साथ भी share किया जाए actually my friends ये displacement reaction का example है जिसमें जो copper होती है वो as compared to silver ज़्यादा reactive होती है और silver nitrate में से silver को displace करता हुआ ये copper nitrate हमें बना देता है solution में और silver metal वहां से separate हो जाती है ये देखेगा ये watch कर सकते है अभी इसकी different different form भी मैं आपको दिखाने बाला हूँ इस वीडियो में ही बने रहे हैं इस वीडियो में तो friends ये भी मैंने कुछ record किया था इस वीडियो में ये देखेगा बहुत ही प्यारे ये bubbles इस solution में observe किये थे ये देख सकते है और इस form में भी कर सकते है ये देखेगा और एक another form इस reaction में ये भी है watch करें इसको अच्छे से और अगर आपको इन bubbles का कोई reason पता है तो please comment box में अपना opinion जरूर शेर करें friends at the end ये copper coiled जो wire थी बिकर में से remove कर दी गई है और solution का color आपके सामने है bottom end में कुछ particles settle down हो चुके हैं आपको मैं यहां दिखाने की लगातार वीडियो में कोशिश कर रहा हूं observe करते जाएं ये देखेगा ये ये देखेगा flashlight मैंने on करके रखी हुई है ये आपके सामने रहा bottom end में देखीगा और जो solution silver nitrate का starting में हमने देखा था white color का था milky type color का था वो बिलकुल change हो चुका है colorless solution की form में और ये रहा वो coiling wire तो यही observation थी फ्रेंड्स जो कि मैं आपको दिखाना चाहता था अगर आपको वीडियो बसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके लाबा बहुत सारे हमारे chemical reactions है बहुत सारे experiments है जो कि playlist में मैंने उनको अलग-लग segment में add कर दिया है चाहें तो आप उनको watch कर सकते है thanks for watching keep watching, stay with us bye bye, take care